हेलो बच्चों, जय हिंद। मैं पुनीत डोगरा स्वागत करता हूं आप सभी का NDA Adda247 पर। और आज हम बात करेंगे NDA के कुछ अमेजिंग फैक्ट के बारे में। NDA जो कि भारत का बहुत ही जाना माना एक संस्था है, जहां पर तीनों फोर्सेस एक साथ तैयार की जाती हैं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स। जैसे कि मैं आपको बता दूं, अगर शायद आपको ये बात पता हो या नहीं हो, कि NDA की शुरुआत जो है वो ब्रिटिश indian army ने की थी, मतलब जब ब्रिटिशर्स थे उन्होंने करी थी। और इसका जो मतलब संस्था थी, जो प्रिपरेशन कराई जाती थी वो भी इंग्लैंड में कराई जाती थी। तो ये भी एक अमेजिंग फैक्ट है और इसी तरीके के अमेजिंग फैक्ट्स आज जानेंगे आप लोगों के सामने। सबसे पहला फैक्ट की अगर हम बात करें, ये अकेडमी खड़कवासला में स्थित है। क्यों स्थित है खड़कवासला में? क्यों इसे जम्मू कश्मीर या फिर अहमदाबाद या फिर कहीं और किसी और सिटी में क्यों नहीं बनाया गया? क्योंकि खड़कवासला में आपको पता है लेक्स भी है, हिली एरियाज भी है, जहां पर हर कैंडिडेट को, मतलब एयरफोर्स, आर्मी और नेवी तीनों कैंडिडेट्स को एक सही सूटेबल एरिया मिलता है, सूटेबल जगह मिलती है तैयार कराने के लिए, ट्रेन कराने के लिए। तो that is why it is situated in Khadakwasla. Fact number 2 की बात करते हैं। ये बहुत ही अमेजिंग फैक्ट है। क्या आपको पता है NDA जो है पहला ट्राई सर्विस मिलिट्री अकेडमी है पूरी दुनिया में, जहां पर आर्मी, एयरफोर्स और नेवी एक साथ ट्रेंड की जाती हैं, मतलब या फिर ट्रेंड होती हैं। मतलब this is the first, world का पहला, मतलब यार गर्व होना चाहिए हम लोगों को, हिंदुस्तानियों को, कि भाई मतलब पहला जो ट्राई सर्विस मिलिट्री अकेडमी है वो पूरी दुनिया में वो इंडिया के पास है, मतलब इंडिया के पास है, इंडिया ने ही इसकी शुरुआत की है। तीसरे फैक्ट की बात करते हैं, जो पहला कोर्स हुआ था उसके अंदर 190 कैंडिडेट्स थे, मतलब कैडेट्स थे, जो कि 1949 में हुआ था। यहाँ पर पासिंग और आउट परेड जो है 172 कैडेट्स की कराई गई थी, जो कि 8 दिसंबर 1950 को हुई थी। यानी पहला जो आप लोगों का NDA का जो बैच स्टार्ट हुआ था वो उसके अंदर मात्र 190 कैडेट्स शामिल थे। कितने अच्छी बात है भाई। फैक्ट 4 की बात करते हैं। जो बेसिक कॉन्सेप्ट है NDA का वो ये है कि जो इंडिया का जो यूथ है वो बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट बैकग्राउंड से, जैसे कि आप लोग जानते हैं हमारे देश में कई प्रकार की भाषाएं बोली जाती हैं, तो बहुत डाइवर्सिफाइड बैकग्राउंड से आते हैं। तो उन सबको एक साथ करके, इकट्ठा करके एक बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेंड किया जाता है NDA में। एक कम समय में उनको सिखाया जाता है क्या होती है एकता, क्या होती है यूनिटी, वो सब चीज़ें सिखाई जाती हैं। एंड that is also मतलब the fact of NDA, मतलब कितनी सही बात है, इतना विचित्र देश भारत जहां पर इतनी सारी भाषाएं बोली जाती हैं, इतने सारे धर्मों को माना जाता है, और इतना मतलब हमारा बढ़िया देश है जहां पर डाइवर्सिफाई बैकग्राउंड से उठाकर कैडेट्स को लाया जाता है, एक जगह पर मिलके उनको ट्रेंड कराया जाता है और सिखाया जाता है कि कैसे आपको लड़ना है अपने दुश्मनों से, देश के दुश्मनों से। आगे चलते हैं, फिफ्थ फैक्ट की बात करते हैं।
बहुत ही बढ़िया फैक्ट, NDA के पास 18 स्क्वाड्रन्स हैं जो कि 5 बटालियंस में डिवाइडेड हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, हर साल NDA में 2000 कैडेट्स होते हैं लगभग। NDA के जो पूरे कैंपस होता है उसके अंदर लगभग 2000 कैडेट्स होते हैं जो तैयार हो रहे होते हैं। और आप सोचिए कि 2000 कैडेट्स एक बारी में है और 190 से शुरुआत हुई थी। देख लो यार, मतलब गर्व की बात है। अगले फैक्ट की बात करते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जो NDA का मोटो है वो है सर्विस बिफोर सेल्फ, यानी कि सेवा, सर्विस बिफोर सेल्फ, यानी कि सेवा परमो धर्मा, जो कि 1951 में मतलब हमारा ये स्टार्ट हुआ था, उसके अंदर बात करी गई थी। और इसके अंदर क्या है, करंट सिंबल जो है वो 1948 का रिप्लेस किया गया है ओल्ड सिंबल से, जो कि क्विल पेन वाला स्वॉर्ड ईगल एंड एंकर, जो ये वाला है, इसकी बात हो रही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले फैक्ट की बात करते हैं। कैडेट का जो ड्रेस का कलर है वो खाकी है, कि क्यों? ताकि वो हमारे को सिखा सके कि जो हम जिस एटमॉस्फेयर में मतलब एटमॉस्फेयर जो हमारा है वो क्या है, होमोजेनेटिकली एंड यूनिटी। यूनिटी मतलब एकता के साथ हम लोग एक खाकी यूनिफॉर्म में आपके साथ, आपके लिए, देश के लिए समर्पित हैं। फैक्ट नंबर 8 की बात करेंगे आप लोगों से। ये बहुत ही बढ़िया फैक्ट है और बहुत ही कम बच्चे इसको जानते हैं। देखिए, जो डाइनिंग हॉल है national defence academy का, जो कि खड़कवासला में, जहां पर लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट किया जाता है, उसमें एक जो टेबल सेट है वो आर्मी पर्सन्स के लिए खाली छोड़ा जाता है। क्यों ऐसा क्यों होता है, मतलब कुछ मतलब वो जो टेबल है वो खाली क्यों छोड़ा जाता है, इसके बारे में बात करते हैं एक बारी। क्योंकि माना जाता है जो आर्मी के लोग जंग में 54 PSOW वाले में 1971 की जो वॉर हुई थी उसमें जो अपने घर कभी नहीं लौटे हैं, वो एक ना एक दिन यहाँ पर आएंगे। मतलब कि उन माना जाता है हमारे देश में इतनी अच्छी एक बात है कि हर चीज़ का एक सम्मान किया जाता है, तो जो वॉर में मतलब जो इनका पता ही नहीं लगा कुछ भी कि कहाँ गए, क्या हुआ, ठीक है, तो ये माना जाता है कि वो लोग आएंगे और ये टेबल सेट उनकी रिस्पेक्ट के लिए खाली छोड़ा जाता है। कितनी अच्छी बात है, ये उनके लिए सिंबल है, ठीक है, कि वो लोग आएंगे और उन्हीं मतलब जो या फिर कैदी बन गए 1971 की वॉर में, मतलब जैसे जंग में होता है ना यार, एक दूसरे के कैदी को वैसे तो अलाउड नहीं है, और जैसे पकड़ के रख लिया एंड कैदी बना लिया, वो सब वाला सीन की बात हो रही है। ठीक है, आगे फैक्ट की बात करते हैं। भाई बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है और मुझे उम्मीद है कि ये फैक्ट किसी भी बंदे को नहीं पता होता। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कितने लोगों को इस फैक्ट के बारे में पता था। लेफ्टिनेंट कर्नल राज्यवर्धनम सिंह राठौर जो है इंडिया के पहले इंडिविजुअल ओलंपिक मेडल विनर थे, जिनको सिल्वर मेडल मिला था ओलंपिक्स में शूटिंग में, ठीक है, जो कि 2004 में हुआ था।
और ये NDA के 77th course से बिलोंग करते हैं। देख लो भाई, अपने NDA के जो कैडेट्स हैं वो लोग देश की सेवा के साथ साथ देश का नाम रोशन करने में भी आगे रहते हैं और ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत के आते हैं। लास्ट बट not least, क्योंकि NDA में अनंत तक के फैक्ट हैं, ये तो 10 मैं ले आया हूँ। देखिए 10वें फैक्ट की बात करते हैं आप लोगों से, जो कि <laughs> अभी यहाँ पर पॉज हो गया ये टेबल, मतलब ये क्या नाम है इसका, टेबल कह रहा हूँ, पीपीटी पॉज हो गई है। 10वें फैक्ट की बात करते हैं, फैक्ट नंबर 10, NDA के जो कैडेट्स हैं वो 28 अदर नेशंस के साथ ट्रेंड होते हैं। आपको पता है कि NDA के जो कैडेट्स हैं वो मोर देन 28 अदर नेशंस के साथ ट्रेंड किया जाता है, मतलब दूसरे नेशंस के भी लोग हमारे पास आके ट्रेंड होते हैं या हम लोग उनको मतलब ट्रेंड करें। हम लोग इन the sense, मैं नहीं भाई, मैं क्या ट्रेंड करूँगा, मतलब जो हमारे जवान हैं जिनको NDA वाले कैडेट्स को ट्रेन करते हैं उनको भी साथ में ट्रेन करते हैं, और ये 28 अदर नेशंस के साथ ट्रेन किए जाते हैं। तो कितने अच्छे अच्छे फैक्ट्स के बारे में बात करी आज हमने, लेकिन मैंने फिर बोलूँगा कि NDA के फैक्ट्स ऐसे हैं जो कभी ख़त्म नहीं हो सकते। तो और भी अमेजिंग चीज़ें ऐसे जानते रहेंगे, मिलते रहेंगे इसी चैनल पर। सब्सक्राइब कर दीजिए आज ही। मिलते हैं अगले फैक्ट के बारे में या अगले डिस्कशन के बारे में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद बच्चों।